जैस्मीन और रूबीना ने याद कि अपने बच्पन के पल जहां रूबीना आज भी इस बात से डरती है वहीं जैस्मीन ने बताया क्या था उन्हें बच्पन में सबसे ज्यादा पसंद बिग बॉस के घर में दोनों ने ही इस बात का क्या खुलासा चलिए जानते हैं आखिर वो कौन सी बात है बिग बॉस सीजन 14 में रूबीना बिनाब और जैस्मीन के फ्रेंशिप एक अलगी लेवल पर देखी गई है जहां ये शुरुआस से ही बिग बॉस की घर में एक अच्छा बॉन्ट शेयर करते हुए नजर आए एक दूसरे का साथ देते हुए नजर आए और अब दोनों ही अपनी पॉसनल और प्रोफेशनल बात करते हुए भी नजर आते हैं अब बीते ही एपिसोड में रूबीना और जैस्मीन अपने बच्छपन की बातों को शेयर करते हुए नजर आए जहां रुबीना ने कहा कि वो अपने स्कूल में मॉनिटर रही और इसके बाद हेड़ गोल और अपनी पढ़ाई नहीं कर पाती थी इसकी वजह से और एक्जाम के तीन या चार दिन पहले वो पढ़ाई करती थी जिसकी वजह से उन्हें एक्जाम हॉल में एक्जाम देने से डर लगता था और आज तक वो बाते सपनों में याद आती हैं जिससे रुबीना डर जाती है जहां जैस्मीन ने कहा कि मैं भी क्लास की मॉनिटर रही हूँ लेकिन मुझे सबसे ज्यादा ग्राउंड के पीछे जाकर खेलना पसंद रहा है अब जैस्मीन ने ये जो बाते कही हैं लगबग बच्चों को पसंद आती है वेल बिग बॉस से रिलेटेड अपडेट्स को जानने के आरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले